हेलो दोस्तों, मेरा नाम अरमान आलम है और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल या Facebook page allrounder civil engineer. तो दोस्तों, आज की इस video में हम लोग basement construction और साथ में retaining Wall का कंस्ट्रक्शन देखेंगे कि किस तरह से इसका कंस्ट्रक्शन होता है और क्या-क्या चीज़ें इसमें हम ध्यान देने लायक चीज़ है जो आप लोग साइट पर चेक कर सकते हैं एज अ CIVIL ENGINEER. तो इस video से पहले मैं दो और video डाल चुका हूँ इस बिल्डिंग पे, जिसमें मैंने इसी राफ्ट फाउंडेशन का स्टील बाइंडिंग दिखाया है और कंक्रीटिंग दिखाया है, जिसका लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, Retaining Wall के लिए स्टील बाइंडिंग हो चुका है, कहीं पर Retaining Wall का कंस्ट्रक्शन हो चुका है और कहीं पर शटरिंग लगा हुआ है। तो दोस्तों, यहाँ पर आप देख रहे हैं Retaining Wall का फर्स्ट लेयर कास्टिंग हो चुका है और सेकंड लेयर के लिए शटरिंग लगी हुई है और उसका सपोर्ट लगा हुआ है। ठीक है दोस्तों, एक चीज़ और आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे Retaining Wall को दो लेयर में कास्टिंग किया जा रहा है। ऐसा क्यों होता है? तो दोस्तों, आप लोग जानते होंगे कि कंक्रीट को आप 1.5 मीटर से ज़्यादा हाइट से नहीं गिरा सकते हैं। अगर आप ऐसा करते हैं तो उस कंक्रीट में सेग्रीगेशन हो जाता है। तो दोस्तों, इसी चीज़ को मेंटेन रखने के लिए जहाँ भी किसी वॉल का या किसी कॉलम का हाइट 1.5 मीटर से ज़्यादा हो जाता है तो उसको हम दो लेयर में कास्टिंग करते हैं ताकि उसके अंदर सेग्रीगेशन ना हो। ठीक है दोस्तों, तो इस, और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं कि कॉलम का भी कास्टिंग हो चुका है और उसमें क्योरिंग करने के लिए गनी बैग लगा हुआ है और उस पर क्योरिंग किया गया है, यानी कि पानी का स्प्रिंकल किया गया है ताकि उसके अंदर मॉइस्चर कंटेंट मेंटेन रहे, ताकि उसमें हाइड्रेशन होता रहे। ठीक है दोस्तों, अच्छा एक चीज़ और देखिए, जो सामने जो स्टील निकला हुआ है बाहर की तरफ, वो किस लिए? तो वो स्टेयर केस के लिए है। वहाँ पर आगे चल करके वहाँ से स्टेयर केस निकाला जाएगा। और ये जो गड्ढा देख रहे हैं ये सम्प है, जो पिछले video में आप देखे होंगे सम्प मैंने दिखाया था, वो सम्प वही सम्प है। यहाँ पे पानी जमा होगा और वहाँ से मोटर के थ्रू बाहर निकलेगा पानी। ठीक है दोस्तों, और एक चीज़ और आप लोग देख रहे होंगे कि दूसरा जो कॉलम है वो पहले से कास्टिंग हो चुका है, लेकिन जो कॉलम Retaining Wall से जुड़ा हुआ है वो अभी कास्टिंग नहीं हुआ, ताकि इस Retaining Wall का स्टील कॉलम के अंदर होता हुआ आगे निकले, यानी कि Retaining Wall का स्टील कॉलम के अंदर रहे ताकि Retaining Wall को स्टेबिलिटी मिल सके। इसलिए इसके इस Retaining Wall के साथ जो जुड़ा हुआ कॉलम है वो उसको हम Retaining Wall के साथ कास्टिंग करते हैं। ठीक है दोस्तों, अच्छा ये जो रिंग टाइप का देख रहे हैं ये दो लेयर के स्टील के बीच को डिस्टेंस को मेंटेन रखने के लिए है। ठीक है दोस्तों, और नीचे जो आप देख रहे होंगे वहाँ पे कवर ब्लॉक लगा हुआ है, अभी पूरी तरह से ये सब टाइट नहीं हुआ। और यहाँ पर आप देख रहे हैं कि फर्स्ट लेयर के लिए शटरिंग भी लगा हुआ है और उसका सपोर्ट भी लगा हुआ है। तो शटरिंग आउटर साइड में शटरिंग लगा हुआ है और इनर साइड के लिए जो ब्रिक वर्क है वो एज ए शटरिंग बिहेव कर रहा है। ठीक है दोस्तों, और ये जो Retaining Wall में जो स्टील यूज़ हुआ हुआ है ये दस एम एम का स्टील है, जो कि आप अभी देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे। ठीक है दोस्तों, और अभी आप यहाँ पर देखेंगे कॉलम का स्टील का रिंग, कॉलम के स्टील में रिंग लगा हुआ है। ठीक है दोस्तों, इसको हम टाई रिंग भी बोलते हैं। इसका काम होता है एक तो शेयर फोर्स को रेसिस्ट करना और दूसरा काम होता है कॉलम के मेन स्टील को टाई करके रखना, यानी कि पकड़ करके रखना। और दोस्तों इसी रिंग को हम बीम में स्ट्रिप बोलते हैं, ठीक है, लेकिन कॉलम में इसे टाई रिंग बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि एक रिंग के सेट से दूसरे रिंग के सेट का centre to centre distance 70 mm है।
ठीक है दोस्तों, और यहाँ पर एक मास्टर रिंग भी है और अंदर का भी रिंग भी है, यानी इंटरनल रिंग जिसको कहते हैं वो भी। अच्छा, ये, ये जो आप देख रहे हैं ये सेफ्टी पर्पज़ से जब नया स्टील आता है तो उसके एंड पॉइंट पर ये लगा रहता है कि कोई इंजरी वगैरह ना हो सके। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पर बेसमेंट का कंस्ट्रक्शन हो चुका है, यहाँ पे Retaining Wall का कंस्ट्रक्शन चल रहा है और इसके बाद यहाँ पर कॉलम कास्टिंग होने के बाद सेकंड लेयर का जो बीम वगैरह का काम शुरू हो जाएगा। तो दोस्तों ये जो पाइप है वाइट कलर का, ये इलेक्ट्रिकल पाइप है, ताकि इलेक्ट्रिकल वायर यहाँ से अंदर जाएगा और आगे जो वहाँ पर सम्प है उसमें मोटर लगेगा और उस मोटर को चलाने के लिए इलेक्ट्रिसिटी की ज़रूरत होती है, तो उस इलेक्ट्रिसिटी को चलाने के लिए वायर वहाँ से ट्रांसमिट होगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों इस video को देख करके आपके मन में भी कई तरह के क्वेश्चंस आ रहे होंगे, हो सकता है कि मैं वो इस video में नहीं डिस्कशन कर पा रहा हूँ, तो उस क्वेश्चन को आप कमेंट्स बॉक्स में पूछ सकते हो। I will try to answer that question. Okay friends, तो अभी यहाँ पर ये भी जो वाइट देख, ये पाइप देख रहे हो वाइट कलर का, ये भी इलेक्ट्रिकल पर्पस से है। ठीक है, अलग-अलग जहाँ पे नीचे में जो इलेक्ट्रिकल बोर्ड लगेगा, हम्म, तो उसके लिए इलेक्ट्रिकल पाइप लगा हुआ है, इसके थ्रू इलेक्ट्रिक वायर जाएगा नीचे। ठीक है दोस्तों, मैं एक बार आपको पूरा साइड दिखा देता हूँ, देख लीजिए एक कॉर्नर से होते हुए मैं पूरा दिखा रहा हूँ। ये एक तरफ तो रोड है, ठीक है, अभी रोड वाला साइड है, इधर से भी रोड है और इस तरफ बिल्डिंग है हमारा, एक बिल्डिंग है जिससे सटा हुआ हमारा ये बिल्डिंग होगा। और मैं जिधर खड़ा हूँ यहाँ पर भी एक सिंपल रोड है। ठीक है दोस्त। अच्छा, एक कॉलम में ऊपर एक रिंग टाइप का देख रहे हैं ऊपर सबसे टॉप पे, इसको हम मास्टर रिंग कहते हैं। ये जब कॉलम का कास्टिंग नहीं होता है, जिस टाइम समझिए इस राफ्ट फाउंडेशन का एक कास्टिंग हो रहा था, तो उस टाइम पे तो कॉलम कास्टिंग नहीं हुआ था, तो उस कॉलम को स्टेबिलिटी, उस कॉलम के स्टील को सपोर्ट देने के लिए वो रिंग रहता है। ठीक है दोस्तों, और ये चीज़ जो आप फाउंडेशन से या बेसमेंट से जो बाहर निकला हुआ स्टील देख रहे हैं, ये किस लिए है, कभी आपने सोचा है? तो दोस्तों ये उसी चीज़ के लिए है, जो जिस टाइम स्टेबल नहीं था ये स्टील, तो उस स्टील को सपोर्ट का भी ज़रूरत था, तो यहाँ से उसको सपोर्ट मिल रहा था, मानी ऊपर से वहाँ से एक स्टील को जोड़ करके इसमें फंसा दिया गया था ताकि स्टील इधर उधर झुके नहीं और राफ्ट फाउंडेशन की कास्टिंग में डिस्टर्ब नहीं हो। ठीक है दोस्तों।
दोस्तों, हमने इंजीनियर्स में स्किल की कमी और ख़ास करके CIVIL ENGINEERS में स्किल की कमी और बेरोज़गारी को ध्यान में रखते हुए free civil site training program शुरू किया है, जिसमें हम आपको कुछ बेसिक चीज़ों की जानकारी देते हैं, जैसे method of measurement in civil engineering, building construction steps, concrete and concreting process according to IS code 456 2000, drawing study, quantity calculation, bar bending schedule, work planning and more. तो दोस्तों, अगर आप हमारे इस ट्रेनिंग प्रोग्राम को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारा ऑनलाइन फॉर्म फिल कर सकते हैं, जो कि जिसका लिंक आपको इस video के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
और हाँ, मैं आपको ये बता दूं कि ये हमारा ट्रेनिंग सेंटर New Delhi में ही है सिर्फ। तो अगर आप New Delhi ट्रेनिंग करने के लिए आने में कंफर्टेबल हो तभी इस फॉर्म को फिल करना। ओके फ्रेंड्स, अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट video में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।